तो खमा खमी दे सज्जनों, मेरा नाम है Shyam Chauhan और आप देख रहे हैं SK car world और आज हमारे साथ है Baleno alpha model. तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसकी की से, जो कि रिमोट की आपको दी गई है, वही इसके अंदर आपको दो बटन दिए गए हैं जो कि आपको लॉक और अनलॉक के लिए दिए गए हैं। अब शुरुआत करते हैं इसके सबसे पहले डिज़ाइन की। डिज़ाइन लैंग्वेज की बात की जाए उससे पहले हम आपको इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर है वो आपको बता देता हूँ। पहली बात, इसके अंदर आपको 360 कैमरा दिया गया है, हेडअप डिस्प्ले आपको इसके अंदर दी जाती है। अब बात करते हैं इसके डिज़ाइन की। डिज़ाइन से पहले सबसे पहले हम बात करेंगे इसके हेडलाइट की। हेडलाइट के अंदर आपको हेलोजन यहाँ पर इंडिकेटर दिया गया है। ये आपको एक प्रोजेक्टर यहाँ पर हेडलाइट दी गई जो आप, आपका हाई बीम और लो बीम का ही काम करेगी। तीन आपको अलग अलग तरीके से इसके अंदर डीआरएस दिए गए हैं जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल और अलग ही तरीके के दिए गए हैं, जिससे आपको और किसी भी कार में मैचिंग में नहीं मिलेंगे। यहाँ पर आपको फॉग लैम्प दिए गए हैं, यहाँ पर आपको एक क्रोम की लाइनिंग दी गई है। इस तरफ आपको क्रोम की एक बड़ी सी लाइनिंग जो कि आपको पहले वाले बलेनो में मिलती है, सेम उसी प्रकार से आपको यहाँ पर भी दी गई है। ये इसके अंदर आपको मैट ब्लैक के अंदर दी गई। यहाँ पर आपको एक मारुति की सुजुकी का बड़ा सा लोगो दिया गया है। यहाँ पर बात करें तो ये आपको एक 360 कैमरा का एक यहाँ पर आपको एक कैमरा मिलता है। यहाँ पर आपको कुछ वेंट्स दिए गए हैं। यहाँ पर आपको इसके वाइपर दिए गए हैं। यहाँ पर इसके आपको वॉशर दिए जाते हैं। साइड प्रोफाइल की बात करते हैं। साइड प्रोफाइल में सबसे पहले आपकी नज़र पड़ेगी इसके जो अलॉय व्हील्स हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत आपको इसके अंदर अलॉयज दिए गए हैं। टायर साइज की बात करें, आपको 16 इंच के इसके अंदर टायर आपको दिए जाते हैं। सस्पेंशन ट्रेवल की आप बात करें तो सस्पेंशन ट्रेवल आप जो है आप इसके अंदर देख सक, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको इसकी एक ब्लैक गार्निश आपको यहाँ पर दी जाती है जो कि बहुत ही देखने में खूबसूरत लगती है। ORVM की बात की जाए तो ORVM में आपको एक यहाँ पर इंडिकेटर दिया गया है। इसके ही नीचे आपको एक कैमरा भी प्लेस हुआ दिखता है। ORVM है जो आपको बॉडी कलर ही आपको इसके अंदर दिया गया है। यहाँ पर आपको एक क्रोम की बड़ी सी लाइनिंग दी जाती है और जो डोर हैंडल है वो भी आपको बॉडी कलर नहीं मिलते, इसके अंदर आपको क्रोम ही दिया जाता है। इसके साथ ही इसके अंदर आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया जाता है। और पीछे की डोर की बात करें तो पीछे का डोर भी जो है उसका भी जो डोर हैंडल है वो भी आपको क्रोम के अंदर ही दिया गया है। पीछे के टायर की जो सस्पेंशन ट्रेवल की बात की जाए तो बहुत ही ज़्यादा है, जिससे आपको आ, किसी के प्रकार के शौक लगने के या झटके लगने का कोई भी आ, महसूस अंदर नहीं होंगे। अब बात करते हैं इसके पीछे की प्रोफाइल की। पीछे की प्रोफाइल के अंदर सबसे पहले बात करते हैं, इसके अंदर आपको चार पार्किंग सेंसर दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको एक रिफ्लेक्टर दिया गया है। यहाँ पर इसकी हेडलाइट सॉरी बैकलाइट यहाँ पर दी गई है, जिसके अंदर आपको टोटली एलईडी सेटअप मिलता है। ये इसका इंडिकेटर हो गया, ये इसकी रिवर्स पार्किंग लैंप हो गया। डिफॉगर और वाइपर आपको इसके अंदर दिए गए हैं और साथ ही आपको हाई स्टॉप लैंप आप भी इसके अंदर दिया गया है। बलेनो की बड़ी सी आपको यहाँ पर बेजिंग मिलेगी और साथ ही यहाँ पर आपको एक क्रोम के अंदर आपको एक कैमरा जो है इसका बैक कैमरा आपको दिया जाता है। यहाँ पर आपको इसका बड़ा सा लोगो दिया जाता है।
बूट स्पेस की बात की जाए तो बूट स्पेस आपको इसके अंदर 340 लीटर का बूट स्पेस दिया जाता है। और यहाँ पर आपको इसकी पार्सल ट्रे दी गई है। यहाँ पर इसके हाइड्रोलिक स्टड्स दिए गए हैं जो कि बहुत ही मजबूत हैं। ऊपर से वेल्ड कवर दिया गया है अच्छे तरीके से बूट को बंद करने के लिए। यहाँ पर एक स्पेस आपको अलग से दिया जाता है। ये इसका रिक्वेस्ट सेंसर है जिससे आप बूट को एक्सेस कर सकते हैं। सीट की बात की जाए बैक सीट की, तो ये आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट मिलती है जिससे आप अपने बूट स्पेस को और ज़्यादा एनहांस कर सकते हैं। बूट स्पेस जो है आपको पूरी तरीके से वेल्ड कवर दिया गया है। यहाँ पर आपको एक बूट के लिए लाइटिंग दी गई है जो कि हेलोजन में है। यहाँ पर आपको एक टोइंग हुक दिया गया है जिससे आप कोई सामान भी टांग सकते हो, हुक कर सकते हो। इसके नीचे आपको एक इसका स्पेयर व्हील दिया गया है। ये इसका स्पेयर व्हील है और जो बूट स्पेस है ना, इसका जो बूट है वो पूरी तरीके से वेल्ड कवर दिया गया है। बूट लिफ्ट की बात करें तो बूट लिफ्ट आपको काफ़ी इसके अंदर मिलती है जिससे क्या है कि इसका बूट स्पेस जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। ये इसकी कुछ एक्सेसरीज है जिसमें आपको टूल किट वगैरह सभी चीज़ें दी गई है। अब बात करते हैं इसके रियर सीट की। रियर सीट की में देखते हैं कैसा कंफर्ट आपको मिलता है। एंटीना की बात की जाए तो आपको ऊपर नॉर्मल एंटीना ही आपको दिया जाता है और यहाँ पर आपको एक थोड़ा स्पॉइलर टाइप इसके अंदर जो डिज़ाइन है वो मारुति अपनी तरफ से देती है। अब बात कर रहे हैं रियर डोर की। रियर डोर की रियर डोर ट्रिम की बात की जाए तो पहले बात करते हैं मटेरियल क्वालिटी का। मटेरियल क्वालिटी जो आपको इसके अंदर बहुत ही अच्छी और बेहतर मिलती है। ये इसके अंदर आपको क्रोम के अंदर इसका हैंडल दिया गया है और यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश दी जाती है जिस और इसके बीच में आपको एक पावर विंडो का बटन दिया जाता है। यहाँ पर आपको कुछ स्पेस दिए जाते हैं और यहाँ पर सॉफ्ट टच मटेरियल आपको दिया गया है जो कि बहुत अच्छा है। ऐसे नॉर्मल या सस्ता सा नहीं है, अच्छा सॉफ्ट टच मटेरियल यूज किया गया है। यहाँ पर आपको एक वाटर होल्डर मिलता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक स्पेस और दिया जाता है। यहाँ पर आपको इसका स्पीकर ग्रिल दी जाती है इसके अंदर। आ, अब बात करते हैं इसके रियर सीट की। सबसे पहले बात कर लेते हैं तो इसका हेडरेस्ट जो आपको एडजस्टेबल मिलता है और जो सीट है ना इसकी, उसका हम थाई स्पॉट चेक कर लेते हैं। सबसे पहले थाई स्पॉट की बात की जाए तो थाई स्पॉट जो है इसका ज़बरदस्त आपको थाई स्पॉट मिलता है। पहली बात इतनी जगह आपको अलग आगे अलग से दी जाती है। दूसरी बात जो ये जो एरिया है ना यहाँ से, ये थोड़ा सा उठा हुआ है जिसकी वजह से थाई स्पॉट जो ना आपका बढ़ जाता है और आपको अच्छा एक थाई स्पॉट मिल जाता है। रियर सीट के कंफर्ट और स्पेस की बात की जाए तो वो हम इसके अंदर अभी बैठकर देख लेते हैं। सबसे पहले हम करते हैं डोर को बंद। जो डोर जो बंद करने का जो थर्ड है ना वो आप सुनिए, अच्छा है और महसूस होता है कि मारुति मारुति ने जो है इसमें पहले से ज़्यादा बेहतर मटेरियल यूज किया है जिससे इसकी सेफ्टी ओवरऑल बढ़ गई है। हम होप करते हैं कि ये जो global एनकैप में भी अच्छी रेटिंग लेकर आए। इसके अलावा अब इसकी बात करते हैं हम लेग रूम की। लेग रूम देखिए आप कितना ज़्यादा ये सीट जो है मेरे हिसाब से एडजस्टेड है। इसके बाद भी नी रूम बहुत ही आपको अच्छा और बेहतर मिल जाता है। इसके बाद करें इसके सॉरी लेग रूम। अब बात करते हैं नी रूम की। नी रूम देखिए आप एक बार कितना ज़्यादा है।
नीरूम भी आपको बेहतर मिल जाता है। अब बात करते हैं हेडरूम की, तो हेडरूम भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि आप इसके अंदर बैठोगे तो आपको हेडरूम बिल्कुल भी नहीं लगेगा और महसूस नहीं होगा और आप परेशान होंगे इसके अंदर, ऐसा कुछ नहीं है। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर आपको किसी भी प्रकार का आर्मरेस्ट आपको इसके अंदर नहीं दिया गया है। हम्प की बात करते हैं तो हम्प आपको काफ़ी ज़्यादा मिलता है। आ, बैठने में शायद आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन आप अपने पैरों को थोड़ा सा फैला कर अगर बैठेंगे तो कोई भी परेशानी नहीं होगी। तीन जनों के बैठने की बात की जाए तो तीन जने आराम से इसके अंदर बैठ सकते हैं, लेकिन हम्प आपको शायद थोड़ा बहुत परेशान कर सकता है। ये आपको आर्मरेस्ट दिया गया है। यहाँ पर आपको एक एसी वेंट मिल, मिलता है। यहाँ पर इसका ब्लोअर आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टाइप ए और टाइप सी चार्जिंग पॉइंट दिए गए हैं। यहाँ पर थोड़ा सा आपको स्पेस और दिया गया है। वाइज और डोर ट्रिम इस तरफ आपको मिलता है। यहाँ पर आपको एक ग्रेप हैंडल मिलता है। इस तरफ भी आपको ग्रेप हैंडल मिलता है, साथ में एक हुक भी मिलता है जो कि आपको इस तरफ नहीं मिलता। बीच में आपको एक लाइटिंग दी गई है जो कि हेलोजन में है। मारुति अपनी सभी गाड़ियों में ऑलमोस्ट हेलोजन लाइट ही यूज करता है। अब आप इसका देख सकते हैं डैशबोर्ड जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। मैंने आपको बताया था ना हेडअप डिस्प्ले, वो आपको मैं आगे चलकर दिखाता हूँ। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट डोर ट्रिम की। फ्रंट डोर को खोलने के लिए यहाँ पर आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है जिससे आप इसे लॉक और अनलॉक भी कर सकते हैं। डोर ओपनिंग की बात की जाए तो काफ़ी वाइड इसकी ओपनिंग होती है। और अगर हम बात करें इसके डोर ट्रिम की, तो डोर ट्रिम में सबसे पहले आपको इसके जो मटेरियल क्वालिटी है वो आपको बहुत ही बेहतर है। यहाँ पर आपको इसको सॉफ्ट टच मटेरियल यहाँ पर दिया गया है। ये इसके अंदर मैच ही दिया गया है, लेकिन ये सॉफ्ट टच मटेरियल नहीं है, हार्ड टच ही है। ये भी हार्ड टच है। और यहाँ पर इसका आपको लीवर दिया गया है। यहाँ पर आपको वाटर होल्डर की स्पेस मिलती है। यहाँ पर थोड़ा स्पेस और मिलता है। और यहाँ पर आपको स्पीकर ग्रिल दी गई है। और यहाँ पर आपको मिलते हैं इसके पावर विंडो के कंट्रोल लॉक अनलॉक करने के लिए, और इसके ओ के कंट्रोल यहाँ पर दिए गए हैं। सीट की बात की जाए, ड्राइवर सीट की बात की जाए तो आप इसे आगे और पीछे कर सकते हैं, हाइट एडजस्ट कर सकते हैं और इसे रिक्लाइन भी कर सकते हैं। थ्री पेडल इसके यहाँ पर दिए गए हैं और आपको यहाँ पर एक डेड पेडल दिया गया है, लेकिन ये प्रॉपर ऐसे बनाया नहीं गया है। यहाँ पर आपको इसके पेट्रोल और बोनेट खोलने के लिए लीवर यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर थोड़ा स्पेस आपको और दिया जाता है। कुछ बटन्स आपको यहाँ पर दिए जाते हैं, जिसमें से ये आपको ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन दिया जाता है। ये इसका ट्रैक्शन ऑन ऑफ करने का कंट्रोल है और ये इसका हेडलाइट को कंट्रोल करने का कंट्रोल है। ये इसके जितने भी यहाँ पर आप देख रहे हो ना, ये सारे हेडअप डिस्प्ले डिस्प्ले के कंट्रोल्स हैं। इससे आप हेडअप डिस्प्ले निकाल सकते हो, इससे आप इसके रिक्लाइन एंगल को और उसके एंगल को एडजस्ट कर सकते हो, उसके एंगल को और उसकी ब्राइटनेस को आप एडजस्ट कर सकते हो। अब चलिए चलते हैं इसके अंदर और बाकी सब चीज़ों की बात करते हैं। डोर को कर लेते हैं बंद और डोर का जो थर्ड है ना वो आप सुन सकते हैं।
बहुत ही मजबूत आपको ये गाड़ी महसूस होगी पहले से ज़्यादा। पहले जो गाड़ियाँ होती थी वो थोड़ा जो आपको लग रहा थोड़ा ऐसा लगेगा कि वो मजबूत नहीं थी, लेकिन ये आपको महसूस होगी कि आप एक मजबूत कार में बैठे हो। उसके बाद कर लेते हैं इसके स्टेयरिंग व्हील की। स्टेयरिंग व्हील पे आपको सबसे पहले कंट्रोल मिलते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम के। उसके बाद आपको कंट्रोल दिए जाते हैं इसके एमआईडी के। यहाँ पर आपको इसके आईआरवीएम दिया जाता है जो कि ऑटोमेटिक है डे और नाइट। और इस तरफ आपको मिरर दिया गया है जो कि अभी हम खोल नहीं सकते, सॉरी हाँ, इसके साथ लाइटिंग के साथ आपको मिरर दिया जाता है। इस तरफ बात करें तो इस तरफ भी आपको मिरर दिया जाता है और लाइटिंग के साथ दिया जाता है। यहाँ पर इसकी फ्रंट लाइट दी जाती है जो कि वही हेलोजन में है और इसके साथ इसके माइक्स दिए जाते हैं। यहाँ पर आप इसका, इसका ग्रेप हैंडल दिया जाता है और यहाँ पर वही जो इस डोर ट्रिम में था सभी में यही मिलता है, बिल्कुल वही सॉफ्ट टच इंटीरियर सब वैसी ही चीज़ें दी जाती है। ग्लव बॉक्स की बात करें तो डिसेंट है, बहुत बड़ा नहीं कह सकते पर डिसेंट है और ये कूल्ड है। सबसे बड़ी अच्छी बात जो है इसकी है, तीन प्रकार के मटेरियल इसके अंदर यूज किया गया है। ये थोड़ा अलग मटेरियल है, ये फिर ग्लोसी शाइनी सिल्वरिश मटेरियल है। उसके बाद जो है ये मटेरियल थोड़ा अलग है। एसी वेंट आपको यहाँ पर मिलते हैं और एसी वेंट का जो डिजाइन है वो बहुत ही खूबसूरत है। म्यूजिक सिस्टम की बात करते हैं। म्यूजिक सिस्टम जो है आपको इसके अंदर फोर स्पीकर टू ट्विटर का आपको इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम दिया जाता है। नाइन इंच की आपको इसके अंदर डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले का जो रिस्पॉन्स की अगर हम बात करें तो रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। आपको इसके अंदर किसी प्रकार का कोई लेग नहीं देखने को मिलेगा, किसी भी प्रकार की कोई ब्राइटनेस में आपको कोई कमी नहीं देखने को मिलेगी। अच्छा है, बहुत बढ़िया आपको इसके अंदर दिया जाता है। उसके बाद नीचे है यही ब्यूटीफुल से एसी वेंट दिए गए हैं जिसके अंदर आपको वही सिल्वरिश जो फिनिश आपको इसके अंदर दी गई है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिया गया है इसका हैजार्ड लैम्प का स्विच और नीचे है fully automatic climate control AC आपको यहाँ पर दी जाती है, जिसकी आपको डिस्प्ले यहाँ पर देखने को मिलेगी। बाकी जो कंट्रोल है एसी के ऑन ऑफ करने के, ऑटो करने के, सब आपको कंट्रोल यहाँ पर दिए जाते हैं। कंट्रोल की जो क्वालिटी है वो मुझे बहुत बेहतरीन लगी और अच्छी लगी। लॉन्ग टर्म में आपको कभी भी इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, ना कोई कलर उतरने का, ना किसी और प्रकार की परेशानी होगी। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पर आपको एक चार्जिंग सॉकेट दिया जाता है। यहाँ पर आपको मिलता है एक यूएसबी टाइप ए का सॉकेट। यहाँ पर आपको कुछ स्पेस दिया जाता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको दो वाटर होल्डर दिए जाते हैं। और ये है फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आपको थोड़ा स्पेस और मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको इसका पार्किंग ब्रेक दिया गया है। इसके और इसके पास में आपको मिलता है इसका आर्मरेस्ट, जिसके अंदर आपको थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाता है। जो आर्मरेस्ट है ना, इसे आप आगे और पीछे एडजस्ट भी कर सकते हो।
अब बात करते हैं, ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो कि आपको एनालॉग में दिया गया है, बीच में आपको एमआईडी मिलती है और इसका जो पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है वो आपको इस तरफ दिया गया है। इस तरफ आपको वाइपर के कंट्रोल मिलते हैं, इस तरफ आपको मिलते हैं हेडलाइट के कंट्रोल। अब गाड़ी को करते हैं ऑन और दिखाता हूं आपको सबसे बेहतरीन और इम्पोर्टेंट इसका फीचर जो मैंने आपको पहले शुरू बताया था ना, हेडअप डिस्प्ले, वो देखिए सर, देख रहे हो। जब ये बाहर आती है ना तो अलग ही एक फीलिंग आती है। ऐसी गाड़ियाँ पहले इंडिया में बनती भी नहीं थी और ना ही आती थी, क्योंकि इंडियन लोग जो है इसे पसंद ही नहीं करते थे, ले भी नहीं पाते थे। पर आजकल जो है इसे अच्छे तरीके से बनाया गया है और कितनी ब्यूटीफुल ये आपको लगती है। जब आप सबसे पहला जो इसका फायदा है ना वो आपको रात में ही होता है। बार बार को बार बार में आपको अपने एमआईडी की तरफ या अपने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की ओर आपको देखना नहीं पड़ता। रात में आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो या कहीं दूर जा रहे हो, नाइट का समय है, तो आपको उसमें कोई परेशानी नहीं होगी किसी भी प्रकार की। स्टेयरिंग व्हील है जो आपको फोर स्पोक मिलता है, सॉरी थ्री स्पोक आपको स्टेयरिंग व्हील मिलता है, जो कि लेदर रैप्ड आपको इसके अंदर दिया गया है। अब हेड हेडअप डिस्प्ले की जो बात मैं आपको बता रहा था ना, यहाँ पर इसके कंट्रोल से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और ये देखो इसका रिक्लाइन एंगल आप इसे सेट कर सकते हैं। अब चलिए इसे चलाकर देखते हैं किस टाइप की इसकी राइडिंग और हैंडलिंग है। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके हैंडल की, जो कि बहुत ही आपको स्मूथ इसके अंदर मिल जाता है। और अगर हम बात करें इसके गियर शिफ्टिंग की, तो गियर शिफ्टिंग की बात ऐसी है कि गियर शिफ्ट जो इसके बहुत ही स्मूथ और बहुत ही आपको मज़ेदार लगेंगे। आप जब भी गियर शिफ्ट करोगे आपको थोड़ा भी इसके अंदर जर्की फील नहीं होगा और ना ही किसी प्रकार से रबड़ी फील होगा आपको। जैसे रबड़ी इसके अंदर थोड़ा सा इफेक्ट आता है वो आपको इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। हैंडलिंग के बारे में आपको मैंने बता ही दिया है। और इंजन नॉइज़ की बात करें तो आप जानते ही हो सभी लोग, जो बेलेनो का जो इंजन है वो ऑलमोस्ट मतलब ना के बराबर आवाज़ करता है और वाइब्रेशन तो इस गाड़ी में पहले से है ही नहीं। इसके जो और भी राइवल हैं जैसे कि अल्ट्रोज या आई ट्वेंटी, उनमें आपको थोड़ा बहुत आपको नॉइज़ मिल जाती है, लेकिन इस गाड़ी में आपको किसी भी प्रकार से कोई नॉइज़ या वाइब्रेशन आपको कभी महसूस होगा ही नहीं, ठीक है। और बात करें इसके सस्पेंशन की, तो मैंने सस्पेंशन ट्रेवल आपको पहले ही दिखाया था, जिसके बाद मैंने आपको बताया था कि सस्पेंशन ट्रेवल इतने ज़बरदस्त हैं कि आपको गड्ढे वगैरह बिल्कुल भी महसूस नहीं होंगे। और अब मैं जब इसे चला रहा हूँ तो मुझे पता है इसके इसके अंदर किसी प्रकार के गड्ढे वगैरह मुझे महसूस नहीं हो रहे हैं। और आप जब इसे चलाओगे तो आपको एकदम लाइट एकदम लाइट वेट लगेगी, ऐसे लगेगा नहीं कि आप इतनी बड़ी गाड़ी चला भी रहे हो क्या। एकदम ज़बरदस्त आपको इसके अंदर राइडिंग और हैंडलिंग ज़बरदस्त आपको इसके अंदर दी जाती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका फोर सिलेंडर बारह सौ सीसी का इंजन। लिड खोलने के लिए आपको यहाँ पर लीवर दिया गया है। अब इसका इंजन आपको मैं दिखाता हूँ। इसका जो लिड है ना वो पुरानी वाली बलेनो से बहुत ही ज़्यादा भारी हो गया है, क्योंकि बलेनो ने क्लेम किया है इसके अंदर आ, सेफ्टी जो है वो पहले से ज़्यादा बढ़ा दी गई है।
तो यह है इसका फोर सिलेंडर बारह सौ सीसी का इंजन, जिसके अंदर आपको माइलेज मिलती है ट्वेंटी टू प्लस की आपको इसके अंदर माइलेज मिल जाती है। और जो इसकी लीड है ना वो बहुत ही भारी हो गई है, जिसके जिसकी वजह से आपको इसके अंदर सेफ्टी जो है पहले से बेहतर मिलती है। जो इसका जो लीड है ना पूरी तरीके से आपको वेल्ड कवर मिलता है, जिसकी वजह से आपको किसी भी प्रकार की नॉइज़ जो है ना वो आपको बाहर आते हुए महसूस नहीं होगी और ना ही सुनाई देगी। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। कैसी लगी आपको बलेनो, मुझे कमेंट करके कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना, और ऐसे ही और बेहतरीन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तब तक के लिए राम राम।